रिसर्च डिज़ाइंस में ही जो सबसे ज़्यादा इस्टेब्लिश या पॉपुलर रिसर्च डिज़ाइंस हैं जी, वो Experimental Research के हैं। और अगर आपको as a beginner research designs की अंडरस्टैंडिंग चाहिए तो आप सबसे पहले अगर Experimental Research के डिज़ाइन पढ़ने से अपनी पढ़ाई का आगाज़ करें तो आपको इनकी बेहतर समझ आएगी, क्योंकि ये बहुत स्ट्रक्चर्ड है। Experimental Research बेसिकली किस चीज़ का नाम है? आप कोई भी ऐसी रिसर्च जिसमें आप अपने इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट करते हैं, यानी आप उसको अपनी मर्ज़ी से बढ़ाते या कम करते हैं, आप मर्ज़ी से तयन एज ए रिसर्चर करते हैं कि आप इस वेरिएबल के साथ कैसे इसको इंटरेक्ट करेंगे या प्ले करेंगे इसको अपनी रिसर्च में। मिसाल के तौर पे आप देखिए कि मैं एक रिसर्च करना चाहता हूँ जिसमें मैं ये देखना चाहता हूँ कि फ़िज़िकल एक्सरसाइज का लोगों की मेंटल हेल्थ की बेहतरी से क्या ताल्लुक़ होता है या मेंटल हेल्थ से क्या ताल्लुक़ होता है। अब मैं इसमें फ़िज़िकल हेल्थ जो है वो स्टूडेंट्स की वो ख़ुद से मैनिपुलेट करता हूँ। मैनिपुलेट करने से क्या मुराद है? मैं ख़ुद से फ़ैसला करता हूँ कि मैं एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स लूँगा जिनको रोज़ाना एक घंटा सुबह एक्सरसाइज कराऊँगा, फिर दोपहर को उन्हें एक और एक्सरसाइज कराऊँगा, और मैं ये एक्सरसाइजेज़ उनको तीन महीने तक हर रोज़ कराया करूँगा। आपने ख़ुद से फ़ैसला किया एक्सरसाइज कितनी होंगी, कितनी हर रोज़ होंगी या वक्फे से होंगी, एक वक्त में कितनी ड्यूरेशन तक एक्सरसाइज चलेगी। ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल था आपका फ़िज़िकल एक्सरसाइज, उसको आपने अपनी मर्ज़ी से मैनिपुलेट किया, यानी कितनी होगी, कब होगी, कौन कौन सी होगी, आपने ख़ुद फैसला किया। इसको कहते हैं मैनिपुलेट करना, ख़ुद से उसका तयन करना कि वो कैसे होगी। और फिर जब आपने एक दफ़ा इसका तयन कर लिया तो इसके नतीजे में उनकी मेंटल हेल्थ पे क्या फ़र्क पड़ा ये अब आपके कंट्रोल में नहीं रहा। आप एक्सरसाइज कितनी देर कराएंगे ये तो आप फ़ैसला कर सकते हैं, लेकिन जब एक्सरसाइज करवा दी अपने सोचे हुए तरीके के मुताबिक तो उसके नतीजे में उनका डिपेंडेंट वेरिएबल यानी मेंटल हेल्थ जो था उस पर कितना असर हुआ, ये फ़ैसला फिर अब आपके हाथ में नहीं है और वो हर सब्जेक्ट पे फ़र्क फ़र्क असरअंदाज होगी आपकी एक्सरसाइज। सो आपने इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट किया, डिपेंडेंट वेरिएबल आपके कंट्रोल में नहीं है। एक्सरसाइज के नतीजे में जो चेंज आनी है वो कितनी होगी ये आपका कंट्रोल नहीं है, वो खुद से होगी, लेकिन आप एक्सरसाइज कंट्रोल कर सकते हैं। तो जब भी आप किसी रिसर्च में इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट करते हैं।
और उसका असर डिपेंडेंट वेरिएबल पे देखते हैं। डिपेंडेंट वेरिएबल एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। आप आसान रखने के लिए एक ही डिपेंडेंट वेरिएबल लीजिए, तो आपने जो मैनिपुलेशन की उसका असर आप डिपेंडेंट वेरिएबल पे देखेंगे। इस तरह की तमाम स्टडीज़ जो हैं वो Experimental Research कहलाती हैं। Experimental Research में आप एक ड्यूरेशन का तयन करते हैं, इंटरवेंशन की नौइयत का, यानी मैनिपुलेशन जिसको मैंने कहा, आप इंटरवेंशन भी कह सकते हैं, उसकी नौइयत का तयन करते हैं, उसकी ड्यूरेशन का तयन करते हैं और फिर अपने डिपेंडेंट वेरिएबल पे उसके असरात देखते हैं। अब इसके अंदर फिर आगे मुख्तलिफ़ तरह की कॉम्प्लिकेशंस हैं कि जब मैंने मैनिपुलेशन करनी है किसी वेरिएबल में तो लोगों का इंतखाब कैसे करता हूँ। मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जिनको मैं तब्दील करता जाता हूँ तो एक्सपेरिमेंट के डिज़ाइन में तब्दीली आती जाती है। इसके बारे में हम आगे गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इससे पहले ये देखिए कि Experimental Research में भी स्टेप्स मोर और लेस वही हैं जो इससे पहले रिसर्चेस में हमने देखे थे कि आप प्रॉब्लम डिफ़ाइन करेंगे, हाइपोथेसिस बनाएंगे, लोगों की सिलेक्शन करेंगे जिन्होंने उस स्टडी में हिस्सा लेना है, फिर उनके वेरिएबल्स की एग्जिस्टिंग सिचुएशन और मैनिपुलेशन के बाद की सिचुएशन को मेज़र करने के लिए आप रिसर्च के टूल्स बनाएंगे, प्लान ऑफ एक्टिविटीज़ बनाएंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, डाटा कलेक्ट करेंगे, उसको एनालाइज करके फिर आप उसके उसकी इंटरप्रिटेशन करेंगे। सो स्टेप्स मोर और लेस वही जो इससे पिछले डिज़ाइंस में थे, सिर्फ एग्जीक्यूशन के वक्त इन चीज़ों के बनाने के तरीके जो हैं वो एक दूसरे से फ़र्क होते हैं।